नमस्ते, अभिवादन आपका, स्वागत है आप सभी का Happy Investors के एक और नए एपिसोड में। सबसे पहले आपके लिए डिस्क्लेमर, आज समय है वापस से हमारे ऑडियंस डिमांड सीरीज़ का, और ऑडियंस डिमांड सीरीज़ में एक और हमें इंटरेस्टिंग कमेंट आया है और जिस पर हम बात करेंगे, चर्चा करेंगे। आइए देखते हैं क्या है वो कमेंट। तो जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर हमें कमेंट मिला है वासु बाबू सोमाली सोमेपाली जी से। तो वासु बाबू सोमेपाली जी से इनका अकाउंट है। अगर ये इनका सही नाम है तो भी इनका मैं धन्यवाद करना चाहूँगा जिसका भी अकाउंट है। और आपके सबसे पहले तो आपकी जो रिक्वेस्ट है उसे पढ़ा जाए, तो देखते हैं क्या है रिक्वेस्ट में। ये ज़रा बीच में से मैं हटा दूँ, ओके। तो रिक्वेस्ट में कुछ ऐसा है कि ये चाहते हैं कि बहुत बढ़िया इन्फॉर्मेशन सर, आप आप जैसे सिंसियरली कोई एडवाइस दिया कहे। चलिए धन्यवाद आपका आ, हमें आ, इतना अप्रिशिएट करने के लिए, हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए। अब बात करते हैं इनके रिक्वेस्ट की। तो <clears throat> बात ये है कि ये चाहते हैं कि हम एच एफ सी एल और जे पी पावर के ऊपर इन स्टॉक्स पर वीडियो बनाएं। और इससे पहले एक और एक छोटा सा इनका क्वेश्चन है, वो है कि इसका आर एस आई, अब ये वीडियो का जो कमेंट था वो वीडियो मुझे जी टी एल इंफ्रा के वीडियो पर मिला था। तो इनका कहना है कि इनका आर एस आई क्या होगा जी टी एल इंफ्रा का। तो सबसे पहले तो आर एस आई के ऊपर मैं कहना चाहूँगा कि जब भी वासु जी की, और मैं बाकी सारे व्यूअर्स को भी कहना चाहता हूँ कि जब भी कोई भी स्टॉक penny stock होता है तो और उसमें जब अपर सर्किट पे अपर सर्किट लगती है, जैसे कि अभी जी टी एल इंफ्रा के केस में है, तो वहाँ पर कोई भी टेक्निकल या फंडामेंटल इंडिकेटर हमें एग्जैक्टली नहीं बता पाता कि कब ये अपर सर्किट रुकेगा। ये कम्प्लीटली उस बात पे डिपेंड करता है कि ऑपरेटर क्या चाहता है। आप समझ रहे हो, मतलब जो बड़ा प्लेयर चाहता है कि अगर उसको बाइंग सर्किट लगा कर रखनी है तो वो बाइंग सर्किट लगेगी, फिर आर एस आई हंड्रेड तक जाए या वन ट्वेंटी तक जाए। हाँ, इससे आप एक उम्मीद ये लगा सकते हो कि इतना ऊपर चला गया तो हो सकता है ऑपरेटर अब ऐसा कर सके कि वापस आर एस आई नीचे आए, इसलिए थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आ सके। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है क्योंकि penny stock है ये। तो आर एस आई और फंडामेंटल थोड़ा बहुत मैटर करता है। अगर फंडामेंटल चलो इंप्रूव हो गया हो कंपनी का तो फिर अपर सर्किट पे अपर सर्किट लगेगी, लेकिन टेक्निकल analysis penny stocks में बहुत मुश्किल है लगाना। ठीक, अब बात करते हैं एच एफ सी एल और जे पी पावर स्टॉक्स के ऊपर वीडियो बनाना इनका रिक्वेस्ट है। तो चलिए आपकी फरमाइश पर हो जाए एच एफ सी एल पर और जे पी पावर पर हमारा एक छोटा सा ओपिनियन। तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, मैं एच एफ सी एल के फंडामेंटल वाले सेक्शन में हूँ Zerodha के। ये कंपनी की अगर मैं बात करूँ तो इसमें हाल ही में प्रॉफिट में आई है ये कंपनी। एक टाइम था जब ये स्टॉक दस रुपये के आसपास ट्रेड करता था और आज ये स्टॉक सीधा उछल करके sixty four, sixty five, seventy तक का हाई बनाया है स्टॉक ने। सेवेंटी वन मैंने लास्ट टाइम देखा था, सेवेंटी वन था, तो अभी ये सिक्सटी फाइव के आसपास ट्रेड कर रहा है ये स्टॉक। अब क्या करती है ये कंपनी? ये कंपनी एच एफ सी एल कुछ खास सेक्टर में काम करती है। मैं इसको खास इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आज के टाइम में 5G नेटवर्क्स का बहुत क्रेज़ चल रहा है। 5G नेटवर्क्स डेवलप होने वाला है इंडिया में और कई सारी कंपनीज़ को ऑलरेडी इस पर काम करना शुरू कर दिया है। बड़ी बड़ी कंपनीज़ ने, वोडाफोन हो गया, एयरटेल हो गया, भारती एयरटेल हो गया और ये जी रिलायंस जियो हो गया। तो इनको इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कौन करता है? उनको इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है एच एफ सी एल जैसी कंपनियाँ, ठीक है। ये इनके क्लाइंट्स होते हैं, एच एफ सी एल के क्लाइंट्स होते हैं, ये सब बड़े बड़े जो सर्विस प्रोवाइडर होते हैं वो। तो ये कंपनी 5G के नेटवर्क में भी इन्वॉल्व तो होगी ही क्योंकि इनको फ़ायदा तो होगा। और इसके ऊपर एक न्यूज़ भी आई थी कि फाइव एच एफ सी एल और स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज़ और दूसरी एक और कंपनी थी तेजस नेटवर्क करके, आई होप सो, ये सारी कंपनीज 5G नेटवर्क में अपने कदम बढ़ा रही है और इनको अच्छा खासा ग्रोथ 5G सेक्टर, 5G के इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप होने से होने वाला है। और यही रीज़न है कि ये कंपनी अभी प्रॉफिट में आई है और, और ये भी आगे पे आगे बढ़ती जा रही है कंपनी। तो अभी क्या कर सकते हैं इस स्टेट पर, जब ये दस रुपये से सीधा सेवेंटी रुपीज़ तक चला जाता है स्टॉक, तो इसमें हाल ही में क्या बाइंग स्ट्रेटजी होगी हमारी? बिल्कुल बाई तो करना ही चाहिए, मैं मानता हूँ इसको बाई करना चाहिए क्योंकि फ्यूचर 5G सेक्टर का काफ़ी ब्राइट नज़र आ रहा है अभी के हिसाब से, जैसा कि न्यूज़ और फंडामेंटल्स बता रहे हैं मुझे। तो इसमें Invest तो करना चाहिए, लेकिन कैसे करते हैं चलिए देखते हैं कैसे करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैं Zerodha के चार्ट सेक्शन में हूँ। यहाँ पर अब ये ऑलरेडी आप देख सकते हैं अच्छा खासा मोमेंटम इस स्टॉक ने दिखाया है और अभी ये कंसोलिडेशन फेज़ में आता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। यहाँ पर ये स्टॉक, एक मिनट में ज़रा देख लेता हूँ। कंसोलिडेशन फेज़ मतलब अभी थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा कि ये स्टॉक रुक रुक के चलेगा, रुक रुक के चलेगा, लेकिन ये स्टॉक में अभी भी मैं बुलिश ट्रेंड में हूँ क्योंकि टेक्निकली अगर आप देखें यहाँ पर वॉल्यूम्स काफ़ी पॉजिटिव नज़र आ रहा है। जितने मुझे बाइंग वॉल्यूम्स नज़र आ रहे हैं, ग्रीन कैंडल्स जितनी नज़र आ रही है, उतने ज़्यादा मुझे नेगेटिव वॉल्यूम यानी कि रेड कैंडल्स उतनी बड़ी नज़र नहीं आ रही है। यानी कि इसमें थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, लेकिन कोई बड़ा प्लेयर अभी भी माल बेचने को तैयार नहीं है। दूसरी, दूसरी बात है कि ये स्टॉक मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं इस पर काफ़ी बुलिश हूँ। लॉन्ग टर्म में ये आपको हंड्रेड परसेंट अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। सौ रुपये को टच करने की संभावना तो बिल्कुल मुझे नज़र आ रही है। तो आप इसको कैसे बाई करना है, आप इसको अपने पोर्टफोलियो का थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट दे सकते हैं। यानी कि अगर आपका पोर्टफोलियो, मान लीजिए कि आपका पोर्टफोलियो अगर एक लाख रुपए का है, ठीक है, अगर आपका पोर्टफोलियो अगर एक लाख रुपए का है तो आप इसके अंदर आठ हज़ार जितना Invest कर सकते हैं। उससे ज़्यादा आप, मुझे नहीं लगता किसी भी स्टॉक में आपको देना चाहिए। यानी कि आठ हज़ार मतलब कितना हो गया, करीब से आठ परसेंट हो गया आपके Invest पोर्टफोलियो का। तो बस इतना आप इसको दे सकते हैं। बाकी भी और भी कई सारे स्टॉक्स हैं जिसमें आपको Invest करना चाहिए ताकि आपका रिस्क और रिवॉर्ड रेशियो बैलेंस रहे। बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट करके अगर ज़्यादा क्वांटिटी बाई करना चाहते हैं तो भी आप कंसल्ट करके बाई कर सकते हैं अपने रिस्क पर। मैं इस कंपनी पर बुलिश हूँ क्योंकि 5G सेक्टर आ रहा है, फंडामेंटली भी ये स्टॉक ने काफ़ी इम्प्रूव किया है, तो मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि ये स्टॉक आपको अच्छे खासा रिटर्न दे सकता है। बाकी आप अपने पोर्टफोलियो का अपने हिसाब से analysis करके अपने रिस्क पर फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके आप डिसीजन ले सकते हैं। मैंने आपको अपना परसेंटेज और बाइंग लेवल बता दिया है। एसआईपी के फॉर्म में थोड़ा थोड़ा बाई करते रहिए और कितना बाई करना है ये भी मैंने आपको बता दिया है, इतना बाई करना है, ठीक। चलिए बात करते हैं दूसरे स्टॉक की फटाफट से, जेपी पावर पे। आपका Zerodha फंडामेंटल सेक्शन में स्वागत है। अब मैंने जेपी पावर पर पहले भी एक वीडियो बताया था, तब भी मैंने बताया था कि अभी भी ये स्टॉक काफ़ी ग्रोथ मुझे नज़र आ रही है स्टॉक में, क्योंकि अभी ये कंपनी हाल ही में प्रॉफिट में आई है, इसने अपना डेट रिड्यूस की है। पावर सेक्टर में ये कंपनी अच्छा खासा काम कर रही है और इसका रीज़न ये है पावर सेक्टर में इस पर इतना अच्छा खासा, सारे ही पावर सेक्टर में अच्छा खासा बूम मिला है। इसका रीज़न एक ये है कि हमारी हमारी जो गवर्नमेंट है वो अभी के क्षेत्र में पावर, अभी के टाइम में पावर सेक्टर और ये 5G telecom sector जैसा कि एच एफ सी में मैंने बताया, और स्पेशली पावर सेक्टर में रिन्यूएबल सेक्टर में काफ़ी अच्छा खासा बेनिफिट प्रोवाइड कर रही है, जिसके कारण ये सारी कंपनीज़ का भी फ़ायदा हो रहा है। हाल ही में जेपी ग्रुप ने अच्छा खासा अपना डेट भी रिस्ट्रक्चर किया है, उसको रिड्यूस भी किया है और पी रेशियो के हिसाब से देखें दोस्तों तो अभी भी ये स्टॉक काफ़ी अंडर वैल्यूड लग रहा है अपने सेक्टर पी के हिसाब से। तो और कंपनी भी काफ़ी स्मॉल कैप है, तो इसमें उस हिसाब से ही आपको इन्वेस्टमेंट करना रहेगा। लेकिन इसमें ग्रोथ अपॉर्चुनिटी भी ज़्यादा है, क्योंकि कंपनी स्मॉल कैप जब होती है तो भागती भी बहुत बढ़िया तरीके से है। फंडामेंटल्स इसके इंप्रूव हो रहे हैं, अभी भी इसके ऊपर डेट है, जेपी ग्रुप के ऊपर मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन फंडामेंटली इंप्रूव कर रहे हैं, डेट रिड्यूस कर रहे हैं। अब बात करते हैं कि इसको बाइंग कैसे करना है। बाइंग में अभी तो फ़िलहाल अपर सर्किट पे अपर सर्किट लगते नज़र आते हैं मुझे जब भी मैं देखता हूँ, मुझे नज़र आता है जब भी मैं देखता हूँ, लेकिन कभी कभी हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। तो आप इसको अगर लॉन्ग टर्म की अवधि के हिसाब से बाई करना चाहते हैं तो थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट अपना पोर्टफोलियो का वन परसेंट जितना कर सकते हैं। वन परसेंट यानी कितना हो गया, एक हज़ार रुपये हो गए। तो एक हज़ार रुपये के आप दो सौ स्टॉक बाई करके रख सकते हो। फिर वापस अगर आपको इसमें कोई अच्छा लेवल आता है या फिर वापस अगर कोई ऑपरेटर के हिसाब से प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है, कभी-कभी ऐसा होता है ना मार्केट डाउन चल रही हो तो इसमें भी लोअर सर्किट लग जाती है, तो आप ऐसे टाइम पर इसको वापस से थोड़ा सा क्वांटिटी बाई कर सकते हो। थोड़ा थोड़ा लेकर के चलो ताकि आपका एवरेज सेफ रहे। और आप जी टी टी ऑर्डर्स भी कर सकते हो, जिसमें आपको ऑटोमेटिक अगर आप आपकी जो बाइंग प्राइस है, एवरेज प्राइस है, उससे अगर नीचे जाता है तो आप उसी ऑटोमेटिक सेल ट्रेड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बाइंग कर सकते हो। जेपी पावर पे भी और जेपी ग्रुप पर भी मैंने अलग से वीडियो बना रखे हैं, आप देख सकते हैं चैनल पर जा करके। मैं इस ग्रुप में भी काफ़ी penny stock के हिसाब से अगर देखा जाए तो बुलिश हूँ, काफ़ी फंडामेंटल इंप्रूव कर रहे हैं स्टॉक। तो इसको लॉन्ग टर्म की अवधि के लिए आप बिल्कुल अपने हिसाब से पोर्टफोलियो का कुछ परसेंटेज डेडिकेट कर सकते हैं। बाकी आई होप आपको मेरे वीडियोस पसंद आए होंगे। ऐसे शॉर्ट वीडियोस लाया लाता रहूँगा। नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा और आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहिए Happy Investors के साथ। Bye bye.